सुबरा ये निफ्टी बांक की ओपनिंग आपको कैसी लग रही हो और स्पेशली प्राइवेट बांक जो की परफॉर्म कर रहे हैं आईसे से बांक, एक्सेज, इंडसेंट बांक इन पर आपका व्यू क्या है? तुबरा ये ये एक बैकबोन रही है मार्केट के कल के भी सेशन में हमने इसी कोई इसी इंडस को परफॉर्म करते हुए देखे तो मेरा मानने के शाद नियर टर्म में यहाँ पर 21,300 जो टॉप के असपास है तो आधिक वहाँ तेक एक स्पर्ट आने के सम्माव हमने है और ज जो यहाँ पर एक बूस दे सकती है तो है तिक कोटक बैंक जो आज की जो भी एक मीटिंग अगरा है तुसमें यहाँ पर बाइंग की स्पर्ट आ सकती है और हमारे जो पसंदिता काउंटर यहाँ पर इंडसिन बैंक और यस बैंक दोनों लागातर आउट परफॉर्म कर रह हाई हिट हुआ है अगर कोई स्टॉक से इंटरसिंग इसमें एक बार इस लिस्ट पर नजर डलते हैं क्योंकि इंडेक्स काफी नस्दीक है नाइन जीरो नाइन फाइव के अब आप देखिए 52 वीक हाई में अच्छे अच्छे स्टॉक्स भी हैं बॉंबे बर्मा आज देखने को मिला है इसमें कोई ट्रेड इस समय लेना चाहेंगे क्या सुब्रा आप सुब्राम ने वावाज आ रही है क्या आपको चले शायद उन से समपर्टू हो गया आज जो स्टॉक्स फिफ्टी वीक हाई पर हैं इसमें कुछ एक इंट्रेस्टिंग स्टॉक्स जैसे इसमें से कहीं ट्रेड रेक्मेंट करेंगे क्या है इसमें इंडियाबूल वेंचर एक इंट्रेस्टिंग स्टॉक्स यह लगातार यहाँ पर बाइंग देख रहे हैं और एक 51 के असपास बंदु यहाँ पर एक बाइग की जा सकती है नियर तम टार्क एट इंग 57 58 एएट इसमें यहां तक जाने समावन है बॉंबे बर्मा वगरा अव्यसली लगाता रहाम यहां पर बाइंग देख रहें लेकिन यह ज्यादा तर इसको इन्वर्स्पेंट कैटेकरी में माना जाता है और अभी भी एक्कुमिलेशन कैंड़ेट है और DCB यह तो अपने अलगी एक तेजी की एक रैली पर है तो आई थिंक करेंट लेवल पर यहां पर मैं रिकमेंड ने करूंगा लेकिन आइधिंग वनकर होल्ड ओन अवी तरफ टाइट स्टॉप लॉस ऑफ फाई-7 रुपीस आइधिंक लेकिन आभी भी यहां पर 175 अस्टी तक जाने है पूरी समावन है जे अविनाश एडिश्मेंट फार्मा में 20 परसन के अपर सर्किट लगा है खुलते ही खबर जो आई है वो यह है कि टेसारो इंक के कैंसर ड्रग को अप्रूवल मिला है और कंपनी वन अफ दी एपिए सप्लायर है टेसारो को इसलिए इतना एक सिग्निफिकेंट प्लियर है और यह जो कॉंट्रैक्ट है इसका जब ही मेरे खाल से जब कमिश्निक स्टेस चुरू होगा तब ही इसका इंपक्ट आपको एफ़ाइटी में जरूर देखने को मिलेगा मेरे खाल से मार्केट इस बात पर एक खुश है कि यह एपिए का जो सप्लाय है वो एक्स काफी अच्छी जगा होगी एक फिर से देख लेते हैं उन स्टॉक्स को जहां पर विद वॉलिम्स अच्छा सर्ज है इन फैक्ट अविनाश में आप इसे कॉमेंट लेना चाहोंगी एक तो एरोज इंटरनाशनल और दूसरा फिनोलेक्स केबल्स वैंकीज की अभी हमने थो और तीसरी तिमाई में वेंकीज ने काफी शांदार नंबर डिकलेर किये थे ऐसा लग रहा है कि फोर्ट क्वाटर के नंबर्स भी काफी अच्छे आएंगे और हाली में जो उत्तर पधे श्टेट है वहां पे स्लोटर हाउस पे यह एक बैन लगाया है जिससे कि हमको लग है कि शॉट टर्म में प्राइसिज जो है पोल्टरी प्रोडक्स के लिए और भी बढ़ेंगे तो यह फैक्टर मार्केट्स पॉजिट्री व्यू कर रहा है रही बात फिनलेक्स केवल की तो यहां पर हमको लग रहा है कि जिस प्रकार का एक्सपांशन इन्होंने किया है अक तो वेल्स्पन है जो की करीब चार परसंट उपर है ठीक वॉल्म्स के साथ यह चल रहा है बीपेल पर तो खेर है इमोग हमने देखा है पिछले कुछ दिनों से यह वह स्टॉक्स हैं जिस पर अच्छा मूग देखने को मिल सकता है एक बार जो रिसेंटली लिस्टेट स्ट प्रकास्ट इस मोर और लेस आउट ओफ रेडार मार्केट के लिए पता नहीं के बीएसी भी और नाइन ट्वेंटी नाइन फिफ्टी की रेंज में अटका हुआ है पीन भी हाउजिंग ठीक है करीब 1115 के असपास अभीनाश इसमें कुछ एड़ करना चाहेंगे क्या आप अब लग रहा है कि मीर आने वाले साल में रिस्क रिवाड रेशो काफी अच्छा हो सकता है मेरे ख्याल से आइधिंग विदिन दर लिस्टिड आईपियो जो रीसेंट आईपियो जै यह डेफिनेटली रिटर्स के वाइस हमको लग रहा है कि आगे भी अच्छी रिटर्स आज भी चल रहे हैं सभी शेयर्स वो भी स्टिड वोल्म के साथ बलार पुए इंडस्ट्री जिए मालु पेपर शेश्र सेया पेपर सभी में अच्छा रुजहान है आजके सेश्न में भी को ट्रेट लेंगे इनमेंसे किसी स्टॉक पर देखें, मालू पेपर्स मुझे थोड़ा सा बेटर लगता है करन्ट मार्केट प्राइस पर रफली 34 के आसपास का इसका प्राइस है, मुझे लगता है कि वन कन टेफिनेटली गो लॉंग इस मालू पेपर्स, स्टॉप लॉंच और रफली 32 का और टागेट जो रहेगा वह 40 क के आसपास रहेगा, in fact, मिहर, you are talking about BAC, मुझे लगता है BAC में बहुत अच्छा एक price formation बना है, bottom यहाँ पर intact है, BAC Limited, which is at 940, 900 के आसपास का इसका base formation, if I am not wrong, BAC ये लेवल तोड़ेगा नहीं, और इसमें जो momentum आएगा, वो रफली 11 तक का दिखता है, तो अगर किसी को invest करना ह है, तो मुझे लगता है BAC Limited, एक अच्छा विकल्क होगा. दिवल, I think broadly, एक underperformer रही है, और मेरा माले कि यहाँ पर एक dividend, I think, near term, एक X होने की जासा है, उसी की चलती यहाँ पर बड़त मिलने को मिल रही है, तो I think, near term, I think, अगर किसी को लेने का है, तो शाहिए 335 से जा सकते है, लेकिन, I think broadly, current level पर आप वोट आवाइड, एक बार अब इस पर मस्बूती और extend हुई है, और अब 6.5% उपर यह stock आ चुका है, एक बार पूरे ही auto space को देख लेते हैं, कल hero motocop कमसोर close हुआ था, और आज भी Supreme Court में जो unsold BS3 inventory है, उस पर सुनवाई जारी रहेगी, लेकिन पूरे space में at least हरा रिशान देखा जा रहा रहा है, अब कैसा लगता है आपको? जिए जिए